तोफ फो बैस लाडप फोटो एल्टिंग लिए तो एल अग्रा फोटो एलिग सीखरी हो यह वीडियो मैं स्पेशलि आप के लिकलियो करो भात करेंगे तोड़ा सा पर भी जाएंगे तो यहार वीडियो के साथ बने रेना बात करते हूं सीधा नमबोफी नमबोफुकी बात क की बिल्ट को टीवी आपको तगड़ी मिल जाती है तो भी अगर आप MI Horizon के और जाने जाते हो आप जा सकते हो मैं इसके आपको बता देता हूं इसका माइनस पॉइट भी आपको बताने वाल यदू इसके बात करते हैं तो सबसे पहले इसके सप्यसिक्विकरिकशन की बात करते हैं तो डिस्प्लीय की बात करूं आपको 14 फूल ह्क्तागी की बात करूं आपको ost देखने को मिल जाती चो Monsieur bicycle to 2GB देखने को मिल जाता है, उप्रेडिस इसनों की बात करों, उपको Windows 10 मिल जाती है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 10 hours का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देखता है, प्राइस की बात करों, उपको 50,000 के बज़ेड में, M.I. Notebook Horizon देखने को मिल जाएगा, तो यहार, main specification तो मैंने आपको बता दिया, M.I. Notebook Horizon के, सबसे पहले बात करते हैं, इसके plus point तो चलो, मैंने आपको बता दिया, कि आपको build quality अची मिल जाती है, specification पर आपको तगडे मिल जाते हैं, लेकिन अभी इसके minus point की भी बात कर लेते हैं minus point surface का यह देखने को मिलता कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आजाता है, तो इस चीज को आप देख लेना, आपको 12GB तक भी नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point है, in case अगर आपको future में upgrade करनी पड़ेगी RAM को, तो वो फोटो एटिंग करनी है, अगर आपने normal setting पर gaming करनी है, जहां फिर अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है, office पर के लिए चाहिए student हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, उसके बाद भी अगर आप animation करते हो, graphic design करते हो, cartoon करते हो, and भी अपने programming करनी है, coding करनी है, आप सभी के लिए, ये laptop perfect deal हो सकता है, आप जा सकते हो, and my notebook horizon के, अभी आगे बात करते है, number three की, number three की बात करें, number three पर या मैंने रखा Acer Spire 5 को, अगर इस laptop की बात करें, इसको या number three पर रखने का सिर्फ एक reason देखने को मिलता है, कि आपको budget range बहुत सही मिल जाता, आपको 45,000 के budget में Acer Spire 5 trusted brand हा, sorry, top brand में से आता है, प्लस इसके भी specification आपको पूरे loaded मिल जाते हैं, मैं ज्यादा वीडियो लंबी नहीं करना जाता, मैं आपको सीधा ही इसके specification की बात कर लेते हैं, तो display की बात करूँ, आपको 40 इंच Full HD display मिल जाती है, जो की IPS panel display, 60 refresh rate के साथ देखने को मिलेगी, पर स आसर की बात करूँ, आपको i5 देखने को मिलेगा, 10th generation के साथ, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते है, expandable आप कर सकते हो, 16GB तक प्लस आपको 40 GB, SSD देखने को मिल जाती है, ग्राफिक आट की बात करूँ, आपको Nvidia G4 MX350 देखने को मिल जाता है, उप्रेणी सेस्ने की बात क आपके भी, ये laptop भी सच में बहुत तगड़ा, अब भी बात करते हैं कि ये laptop की लोगों को लेना जाए, तो भी अगर आपने वीडियो एटिंग करने है, photo editing करने है, gaming करना जाते हो, कोई heavy software यूज़ करना जाते हो, आप इस laptop के और जा सकते हो, plus सभी के link मैंने description box में दिये टू की, नंबर टू की बात करते हैं कि नंबर टू की बात करने से पहले में आपको बता दो, नंबर टू एंड नंबर वान को दोनों को combine कर देते हैं, तो भी अगर आपको फिफ्टिंग तौदन पजास हजार से अपर बजट आपका अगर हो जाता है, तो आप जा सकते हो, एसर इसपायर सेवन के और, जा फिर आप जा सकते हो, एसर नीट्रो फाइब के और, यह दोनों लैप्टॉप सारी, आपको perfect deal मिल सकते हैं, तो भी अगर आपको gaming design नहीं चाहिए, एसर इसपायर सेवन आपके लिए perfect deal हो सकता है, एंड उसका budget range भी बहुत रही है, वो लैप software यूज़ करना है, इसर नीट्रो फाइब में आपको recommend करूंगा, अगर आपने video editing करनी है, photo editing करनी है, एंड भी अगर आप गेमिंग करना जाते हो, तो यह अगर आपने कोई भी software यूज़ करना है, इसर नीट्रो फाइब पर आप normally कर सकते हो, मैं ऐसे नहीं कर सकते हो, मैं बिल्कुल भी नहीं कहा रहा, वही कई बंदे होते हैं, जिनको gaming design नहीं चाहिए होता है, अगर आप भी उन में से आते हो, जिनको gaming design नहीं चाहिए, office work के लिए भी चाहिए, तो इससर इसपार 7 जो है, वो आपके लिए perfect deal हो सकता है, आप जा सकते हो, अभी मैं दोनों के main specification क की बात आप से कर लेता हूं, तो यहर, इससर इसपार 7 के specification की बात करूं, सबसे पहले display की बात करूं को 50.6 inch full HD display मिल जाती है, जो की 16 refresh के साथ आती है, पुर सैसर की बात को i5 9th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाती है, अपर ग्रेट आप कर सकतो 32GB तक, प प्रवाइड कर देता है, प्राइस की बात करूं, आपको 54,000 के बज़र में, इससर इसपार 7 देखने को मिल जाता, अभी बात करते हैं, इससर नीट्रो 5 की, सबसे पहले display की बात करूं का, आपको 15.6 inch full HD plus IPS panel display मिल जाती है, जो की 16 refresh के साथ आते है, पुर सैसर की बात करूं, आपको इसमें Ryzen का पुर साइस तर देखने को मिल जाती है, गेमिंग के लिए पॉफेक्ट है, वीडियो एक्टिंग के लिए बहुत ज़्यादा तगड़ा है, AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाता है, 3550H के साथ, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाती है, अपको 32GB तक प्लस आपको 5 12GB SSD देखने को मिल जाती है, जो कि SSD का benefit यह होता है अगर आप data बगारा, जल्दी transfer करना जाते है, वो जल्दी हो जाता है, इस companion किया जाता है, HDD के साथ है, और प्रेनी system की बात को आपको Windows 10 मिल जाता है, ग्राफिकार की बात करूं, इसमें आपको GTX 16504GB मिल जाता है, आपनों में से console लेना चाहिए, मैं आपको फिर से repeat कर देता हूँ, सब कुछ क्लियर कर दूगा यार, तो अगर आपका budget 57000 हो जाता है, अगर आपने वीडियो एटिंग करना है, 4K बगारा भी try करना जाते हो, आप सभी के लिए perfect deal हो सकता है, Acer Nitro 5, अगर आपको gaming design नहीं च सकते हो, अगर आपने photo acting करना है, आप normally easily कर सकते हो, अगर आपने कोई भी heavy software यूज करना है, आप इन laptop पे कर सकते हो, मैं बता सकता हूँ, आपको SUS के laptop भी बता सकता हूँ, लिनोवो के laptop वगरा भी बता सकता हूँ, लेकिन इस price range में इस सर्फ बहुत जादा सही कर रहा है, so that that's why मैंने इनके जो buying link भी है, जो मैंने description box में दिये हो है, आपको check out करने को मिल जाएंगे, प्लस अगर आपका विडियर 40,000 नहीं, 40,000 के budget range की भी मैंने video किया, अगर आपको video acting के लिए जाए, photo acting के लिए, कोई भी काम करना जाते हो, आप सभी के लिए भी मैंने video किया, उसक यहीं पर हुजातिया करता, so I hope कि मैंने सब कुछ clear कर दिया, ठीक है, तो मेरी video यहीं पर हुजातिया करता, अगर आपको video को अच्छ लगी यार वीडियो को like करताना, comment करताना, share करताना, दोस्तों को बेदाना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदाना, उनको भी कहताना कि च करताना, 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 करता